हाय फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ कश्मीरी दम आलू की रेसिपी, जिसके आगे बाकी सारी सब्जियाँ फेल हो जाएंगी। इतनी टेस्टी है, देखने में बहुत सिंपल है, सिर्फ आलू की सब्जी है, पर जब आप इसे खाएंगे तो बाकी की सारी सब्जियाँ भूल जाएंगे। इतनी टेस्टी है, आप इसे रोटी, पराठा, नान किसी के साथ भी खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है।
हाय फ्रेंड्स, मैं गीता वर्मा geetakinnu recipes में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आई हूँ। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आएगी।
कश्मीरी दम आलू बनाने के लिए हमें एकदम छोटे साइज़ के आलू चाहिए होते हैं। आप अगर मार्केट से लेने जा रहे हैं तो आपको बोलना है कि एकदम छोटे साइज़ के आलू दीजिए, जो कि कश्मीरी दम आलू में यूज़ होते हैं। इन्हें हम अच्छे से वॉश करके इसे हम सीटी लगा लेंगे। दो सीटी से ज़्यादा नहीं लगानी है। तो यहाँ पे आलू उबल चुके हैं और इन्हें मैंने छील लिया है। इस तरह से इनके अंदर छेद कर लेंगे ताकि जो मसाला है वो अंदर तक चला जाए। अब मैं गैस पे कढ़ाई गरम करूँगी। इसमें मैं डालूँगी पाँच टेबलस्पून सरसों का तेल। कश्मीरी दम आलू में सरसों का तेल ही यूज़ होता है, इसलिए सरसों का तेल ही लें और इसे अच्छे से तेज़ गरम कर लें जब तक कि इसमें से धुआं निकलना शुरू ना हो जाए। तो काफ़ी अच्छे से तेल हमारा गरम हो गया है। इसमें मैं ये उबले हुए आलू फ्राई करूँगी। तो इस तरह से ही मैंने सारे आलू डाल दिए हैं और मैं इन्हें तब तक फ्राई करूँगी जब तक कि इसका कलर एकदम अच्छे से डार्क गोल्डन ब्राउन ना हो जाए और ये ऊपर से एकदम क्रिस्पी ना हो जाए। जब तक आलू फ्राई हो रहे हैं तब तक हम मसाले रोस्ट कर लेते हैं। एक टीस्पून मैंने यहाँ पे ज़ीरा लिया है, एक टेबलस्पून धनिया लेंगे साबुत, दो बड़ी इलायची ले रही हूँ, एक दालचीनी का टुकड़ा, चार लौंग और आठ दस काली मिर्च के दाने। इन्हें हमें रोस्ट करना है क्योंकि जब मसाले रोस्ट करते हैं, भूनते हैं तवे पे, तो उससे बहुत ही अच्छी खुशबू आती है और अलग सा टेस्ट आता है। तो इस तरह से लोहे के तवे पे ही मैं इसे भून रही हूँ। इसे दो मिनट तीन मिनट के लिए हल्की आंच पे भून लेंगे। यहाँ पे जो आलू है वो काफ़ी अच्छे से क्रिस्पी हो चुके हैं और गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है इसके ऊपर। तो ये सारे आलू मैं निकाल लेती हूँ। तो आपको आलू को तब तक फ्राई करना है जब तक कि काफ़ी अच्छा सा क्रिस्पीनेस ना आ जाए इसके ऊपर, जो इसकी लेयर है वो एकदम गोल्डन ब्राउन हो जानी चाहिए। गैस बंद कर दूंगी और यहाँ पे जो मसाले हैं वो भुन चुके हैं। जब इसमें से हल्का हल्का धुआं निकलना स्टार्ट हो जाए तब हमारा इसका मतलब मसाला भुन चुका है। अब मैं इसे डाल देती हूँ मिक्सी के जार में। तो यहाँ पे इसे हमें ग्राइंड करना है। इसमें मैं बाकी के और भी मसाले ऐड करने वाली हूँ।
अब मैं इसमें डाल रही हूँ हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर। हल्दी आपको ज़्यादा नहीं डालनी है। डेढ़ टेबल स्पून मैं यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपके पास कश्मीरी लाल मिर्च नहीं है तो आप इसकी जगह देगी मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, तभी जो सब्ज़ी है उसमें काफ़ी अच्छा कलर आएगा। ये वन फोर्थ टी स्पून मैंने हींग ऐड कर दी है और एक टीस्पून मैं यहाँ पे सौंठ का पाउडर ऐड कर रही हूँ, यानी कि सूखी हुई अदरक का पाउडर। अगर आपके पास नहीं है तो आप उसकी जगह अदरक का इस्तेमाल कर सकते हैं। दो टमाटर ले लिए हैं मैंने, रफली चॉप कर लिए हैं, ये भी ऐड कर दिया है। अब इसे हम पीस लेंगे, इसका एक बारीक पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारा जो पेस्ट है वो बहुत अच्छा तैयार हो गया। कलर आप देख सकते हैं, कश्मीरी मिर्च इस्तेमाल करने की वजह से इस पेस्ट का कलर जो है वो बहुत रेड आता है। अब जो तेल है वो वापस मैं फिर से गर्म कर लूँगी क्योंकि ये ठंडा हो चुका है। यहाँ पे तेल गरम हो गया है। दो तेज पत्ता मैंने इसमें ऐड कर दिया है। इसे हल्का सा फ्राई होने देंगे। जैसे ही इसका कलर चेंज होगा, हमने जो पेस्ट तैयार करके रखा है वो पेस्ट हम इसमें ऐड कर देंगे। तो ये देखिए, ये पेस्ट मैं ऐड कर दूँगी इसके अंदर। हमने इसमें ऑलरेडी सारे मसाले डाले हुए हैं तो ज़्यादा मसाले अब हमें ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये सारा पेस्ट मैं इसमें ऐड कर दूँगी और गैस को मैंने यहाँ पे मीडियम पे रखा है। एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और इसे अच्छे से भून लेंगे ताकि जो जितने भी मसाले वो अच्छे से पक जाएं। अब मैंने यहाँ पे एक कप दही ले लिया है और इसे मैं अच्छे से फेंट लूँगी। अगर आप इसे फेंटेंगे नहीं तो दही फटने के चांसेस होते हैं, इसलिए इसे अच्छे से फेंट लें जब तक कि ये एकदम स्मूथ ना हो जाए। और कोशिश करें ज़्यादा खट्टा दही ना लें, नहीं तो आपकी जो सब्ज़ी है वो खट्टी बनेगी। अब ये जो दही है ये मैं इसमें ऐड कर दूँगी। जो कश्मीरी दम आलू होते हैं उसमें प्याज नहीं पड़ता है, प्याज लहसुन नहीं पड़ता है। तो ये जो सब्ज़ी है दही में ही बनाई जाती है, फिर भी ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो दही को भी हम अच्छे से पका लेंगे। इस तरह से मिक्स कर दीजिएगा तुरंत, नहीं तो फिर ये फट सकता है। और गैस को यहाँ पे आप लो पे कर दीजिएगा जब आप दही डालें, नहीं तो आपका दही फट जाएगा। अब यहाँ पे ये देखिए काफ़ी अच्छे से जो जार में मसाला लगा हुआ था उसमें भी मैंने पानी डाल के इसमें ऐड कर दिया था। और साथ ही मैं इसमें एक टीस्पून सौंफ का पाउडर ऐड कर रही हूँ। ये ज़रूर जाता है, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है कश्मीरी दम आलू में। तो अब मैं इसमें आलू ऐड कर दूँगी।
तो ये जो फ्राई किए हुए आलू थे ऑलरेडी काफ़ी अच्छे से पके हुए हैं तो बहुत ज़्यादा हमें इसे पकाने की ज़रूरत नहीं है। तो ये मैंने आलू ऐड कर दिए। अब इसे मैं कवर कर दूंगी और इसे हम दम लगाएंगे। बिल्कुल धीमी आंच, लो आंच पे हमें इसे पाँच मिनट पकाना है। तो यहाँ पे पाँच मिनट हो चुके हैं और मैं इसे खोल के आपको दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी बढ़िया सब्ज़ी लग रही है, एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल, मतलब रेस्टोरेंट की सब्ज़ी आप भूल जाएंगे जब इसे एक बार घर पे बना लेंगे, इतनी टेस्टी लगती है। इसकी शक्ल देखिए कितनी बढ़िया लग रही है। ऊपर से हरा धनिया डाल देंगे बारीक कटा हुआ, और ये हमारी एकदम बढ़िया सी घर पे बनाई हुई कश्मीरी दम आलू रेडी हो गई है। आप इसे रोटी के साथ, नान के साथ, पराठे के साथ, जिसके साथ खाना चाहें उसके साथ खा सकते हैं, चावल के साथ खा सकते हैं। ये देखिए कितनी बढ़िया कलर, देखिए कितना बढ़िया आया है, बहुत ही टेस्टी सब्जी है। तो अब आती है इसे सर्व करने की बारी। आप इसे ट्राई कीजिएगा, मुझे लिख के बताइएगा। आप लोग बिल्कुल भी मेरी वीडियो को लाइक नहीं करते हैं, वीडियो को पसंद करते हैं पर लाइक का बटन दबाना भूल जाते, तो इसलिए लाइक का बटन ज़रूर दबा दीजिए ताकि मैं अच्छी अच्छी वीडियोस आपके साथ शेयर करूं। अगर मेरी रेसिपी को ट्राई करते हैं तो लिख के ज़रूर बताइएगा कैसी बनी, और कमेंट करके ये भी बता सकते हैं कि आप किस रेसिपी की वीडियो देखना चाहते हैं या जो मैंने वीडियो आपको दिखाई वो कैसी लगी। उससे हमें काफ़ी मोटिवेशन मिलता है और अच्छा लगता है जब मैं उनका जवाब आपको देती हूँ। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक का बटन ज़रूर क्लिक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा।